नमस्कार, welcome to Bihar civils. मेरा नाम है Alok Singh. तो देखिए 68th BPSC का आंसर की जारी हो चुका है एंड मैं श्योर हूँ कि आप सब अपना मार्क्स मिला चुके होंगे, किसको कितना आ रहा है सभी को मालूम चल गया होगा। ठीक है, अब एक बहुत ही इम्पोर्टेंट काम ये बचता है कि हमें अब पेपर को एनालाइज करना चाहिए, क्योंकि इस बार जो है BPSC के चेयरमैन ने ट्रेंड सडनली चेंज किया है कुछ, तो उस ट्रेंड के अकॉर्डिंग आगे हमें चलना होगा। तो हम देखते हैं। तो इस बार का जो करंट सेक्शन का जो क्वेश्चन था उस पर आज के इस पर्टिकुलर video में बात करेंगे, जो आपके लिए काम आएगा सोर्स के तौर पर 69th BPSC की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो। तो पहले हम बिहार को देखेंगे, उसके बाद में नेशनल और इंटरनेशनल चेक करेंगे। बिहार स्पेशल करंट सेक्शन से पाँच क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है, और पांचों क्वेश्चंस हमारे मंथली करंट सेक्शंस में हमने डिस्कस किया है। पांचों क्वेश्चन हमने मंथली जो video मैं लेकर आता हूँ उसमें डिस्कस किया है, आप देखोगे। यहाँ देखो, पहला the first floating solar power plant, लेकिन यहाँ पे हमने बताया था डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, क्योंकि पहले जो ट्रेंड था BPSC का वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ही पूछता था, एग्जैक्ट प्लेस नहीं पूछता था। लेकिन इस बार देखा गया है कि इस इन्होंने एग्जैक्ट प्लेस पूछा है, पर्टिकुलरली पूछा है। तो यहाँ पे आंसर होता कदीराबाद दरभंगा, तो दरभंगा हमने बता रखा है ऑलरेडी, ठीक है। तो मैंने डिस्कस किया है, लेकिन BPSC का ट्रेंड यहाँ पे सडनली चेंज हो रहा है। अगला देखिए, एसडीजी रिपोर्ट जो है वो 2021 का है, ये हमारे पिछले साल के video में है, 2021 के video जो है बिहार स्पेशल current affairs का, उसमें आपको यहाँ पे देखने को मिल मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो अगर आपने नहीं पढ़ा है तो ऑब्वियसली इसको छोड़ देना ही ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। तो क्योंकि करंट सेक्शन जो है एक ऐसा सेक्शन है जो बहुत ही ज़्यादा डायनेमिक है, आपको कहीं ना कहीं फंसा के ही रखेगा। अगला बिहार करंट देखिए, जीआई टैग पूछ रहा है अगस्त 2022 में किसे दिया गया है। हमने आपको सीधा सीधा बताया था मिथिला मखाना को अगस्त में ऑफिशियल तरीके से इसको दे दिया गया था, लेकिन इसके पहले ही इसकी बात चल रही थी मिथिला मखाना को। तो मिथिला मखाना पे एक अलग से डेडिकेटेड video हमने पाँच दस मिनट का बनाया था, ठीक है, पूरे मिथिला मखाना के बारे में बढ़िया से डिस्कस किया था। उसके बाद मंथ हमारे मंथली video में अगस्त का video देखिए, मंथली video, ठीक है, Bihar current affairs का हमारा अगस्त में हमने मिथिला मखाना को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था। यहाँ तक कि जो जीआई अब तक बिहार के जितने भी प्रोडक्ट्स को जीआई टैग प्रोवाइड किया गया है उस पर हमने कंप्लीट एक डिटेल video दिया था कि किसको किस साल में किस ईयर में दिया गया। तो एप्ली खतवा को कब दिया गया है, सिक्की ग्रास को कब जीआई टैग दिया गया है, ठीक है। तो इन सब पे हमने डिटेल में video बनाया था, तो अगर वो video आप फॉलो करते तो ये इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं था, बढ़िया से आप मार के चले आते। अब ये क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा लोगों को आज दिक्कतें आ रही हैं। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट 2022 में बिहार का कौन सा ऐसा चीज़ है जिसको ऐड किया गया है? तो किसी चीज़ को ऐड नहीं किया गया है, बस एक र्यूमर फैला था, हमने हमने अपने मंथली video में ही डिस्कस किया था, और ये भी शायद आपको अगस्त के ही video में आपको मिलेगा शायद, ठीक है। वो देख लेना, मंथली video में ही आपको है। तो हमने यहाँ पे डिस्कस किया था कि जो astronomical observatory at Langat Singh college है, ये बेसिकली इसको और सिर्फ र्यूमर फैला था, कई सारे वेबसाइट न्यूज़पेपर ने इसको छापना स्टार्ट कर दिया था कि यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया है, लेकिन ऐसा कुछ था नहीं। हमने इस बात को भी मंथली video में बताया, आपको डिस्कस किया, क्लियर किया इस चीज़ को, ठीक है। तो यहाँ से भी कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं, यहाँ तो बिल्कुल ही यही था कि नॉन ऑफ the above होगा, क्योंकि ये महाबोधि मंदिर टेम्पल को तो पहले ही मिल चुका है, और नालंदा महाविहार को भी पहले ही यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में मिल गया है, लेकिन 2022 में कोई भी ऐसा नहीं है जिसको मिला है। तो सब लोग यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहे हैं, कई सारे जो यूट्यूब पे बता रहे हैं टीचर्स, वो लोग भी अब जाकर इसको क्लियर कर रहे हैं। इस बार जब आंसर की bpsc ने दिया तो लोग क्लियर कर रहे हैं, इसके पहले लोग इसी को मार रहे थे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों पे मैं एक बहुत ही प्रॉपर तरीके से इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ। ऐसा नहीं है कि आ, बस मिल गया न्यूज़पेपर में फट से आपको दे दिया, ठीक है। तो काफ़ी एनालाइज करके मैं उस चीज़ को प्रोवाइड करता हूँ ताकि आपको एग्जैक्ट प्रॉपर तरीके से इन्फॉर्मेशन पहुँचे, कुछ भी गलत आपके पास ना जाए। भले ही उस चीज़ को अगर मैं मुझे उस चीज़ के बारे में जानकारी नहीं हो होती है तो मैं आपको video में ही क्लियर कर देता हूँ कि इसके बारे में मुझे नहीं मालूम है, ठीक है, या फिर इसको मैं बाद में चेक करके आपको बताता हूँ। अगला बिहार करंट है गंगा जल आपूर्ति योजना, इसको भी हमने मंथली video में डिस्कस किया है। लेकिन यहाँ पे bpsc ने क्या क्वेश्चन पूछा कि 28 नवंबर को जो इनॉग्रेशन किया गया ना, वो बताइए। तो 28 नवंबर को बोध गया में ये इनॉग्रेशन किया गया है। अदर अदरवाइज ये डेट अगर नहीं देता तो यहाँ पे आपको राजगीर दे रहा था, ठीक है। हमने राजगीर आपको बताया था, सबसे पहले राजगीर में ही यहाँ पे इनॉग्रेशन किया गया है। तो रा, राजगीर, बोध गया, औरंगाबाद, ये सब में ये जल गंगा जल आपूर्ति योजना को लाया गया है। तो इस इस चीज़ पे अभी हमने मंथली video में डिस्कस किया था। तो आप देख सकते हो कि बिहार करंट सेक्शन से जितने भी क्वेश्चन आए, पाँच चार छः जो भी आए, वो सब हमारे मंथली video से कवर किए गए हैं, डिस्कस किए गए हैं। वो तो सडनली यहाँ पे ट्रेंड थोड़े चेंज कर रहा है bpsc, तो ऑब्वियसली अगली बार जब मंथली वीडियोस आएंगे तो उसमें हमारा भी ट्रेंड चेंज रहेगा और चीज़ें और भी एग्जैक्टली हमें उसमें बताने की ज़रूरत होगी।
अब बात करते हैं नेशनल और इंटरनेशनल करंट सेक्शन की। तो नेशनल इंटरनेशनल करंट सेक्शन से करीबन तेईस चौबीस क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, तेईस चौबीस क्वेश्चन करीबन पूछे गए हैं और नेशनल इंटरनेशनल से। और इसमें से आपको कुछ क्वेश्चन दिखेंगे आपको जो मैंने लास्ट में रिवीजन के तौर पर बेस्ट 500 का current affairs हमने कराया था, उसमें से भी आपको क्वेश्चन दिखेंगे। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, ये जो डॉनी पोलो एयरपोर्ट है ये हमने डिस्कस कर रखा था। फिर यहाँ पे आप देखिए हिमालयन याक याक वाला जो किया गया था इसको भी हमने डिस्कस किया था। युवा 2.0 स्कीम के बारे में हमने डिस्कस किया था, ठीक है, education ministry. Param Kamrup super computer के बारे में हमने डिस्कस किया था। ये ये बेस्ट 500 का मैं सिर्फ बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिए पोषण माह के बारे में हमने बताया था कि किस किस मंथ को पोषण अभियान के तौर पर न्यूट्रिशन मंथ कहा जाता है। बुकर प्राइज़ के बारे में हमने बताया था आपको। अब सारे डिक्शनरी जो हैं वो अपने अपने वर्ड ऑफ द ईयर घोषित करते हैं, उसमें भी हमने आपको सारे डिक्शनरी का बता दिया था। कॉलिंस डिक्शनरी, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी और भी जो भी डिक्शनरी थे सब डिक्शनरी का हमने बता दिया कौन सा वर्ड ऑफ द ईयर है। तो परमा क्राइसिस यहाँ पर था कॉलिंस के लिए, तो ये भी हमने डिस्कस किया है बेस्ट फाइव हंड्रेड। यहाँ पर देखिए इक्वलस स्पेस क्राफ्ट के बारे में हमने आपको बताया था five best five hundred current affairs में जाक्सा वाला। यहाँ देखिए ये हमने बताया था टेस्ला ह्यूमनॉइड रोबोट के बारे में, ऑप्टिमम। तो टोटल 26 एम सी क्यूज़ पूछे गए हैं करंट सेक्शन से, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे वगैरह छोड़ के मैं बात कर रहा हूँ। 26 current affairs से पूछे गए हैं जिसमें Bihar plus national national international current affairs पूछे गए 26। पाँच पूछे गए बिहार से। अब बिहार से जो पांच पूछे गए पांचों को हमने monthly video में डिस्कस किया, ठीक है। और ये जो नेशनल इंटरनेशनल करंट सेक्शन थे ये इक्कीस इक्कीस करंट सेक्शन थे। इस 21 में नौ क्वेश्चंस ऐसे थे जो हमने लास्ट में आपके रिवीजन के तौर पर दिया था बेस्ट 500 current affairs, उससे पूछे गए, ठीक है, ऐसे नौ क्वेश्चन। अब आप देख सकते हो कि ये बस बेस्ट 500 लास्ट में रिवीजन के तौर पे दिया था, उसमें से नौ क्वेश्चंस आप आपको पूछे गए हैं। और इसके पहले अब कहोगे कि सर नौ क्वेश्चंस तो पूछे गए, बाकी क्वेश्चन का क्या? तो उसके पहले हमने किया था एक एक video बनाया था टॉप थ्री सोर्सेस के बारे में, current affairs कैसे तैयार करें, ठीक है। तो यहाँ पे हमने तीन ऐसे टॉप सोर्सेस बताए थे कि इन टॉप तीन में से आप कोई एक को प्रीफर करो।
तो यहाँ इस बार का ट्रेंड जो आप देख रहे हो, यहाँ पे जो पूछा गया है वो इन दो से काफ़ी मिल रहा है। एडुटेरिया, ठीक है, एडु एडुटेरिया का जो बुक है इससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए। इनफैक्ट एडुटेरिया से आपका बिहार भी बन सकता था, ठीक है, उन्होंने भी काफ़ी अच्छा खासा, क्योंकि मैं उस उस वक्त जो है वो रीजनल लेवल पे काफ़ी ज़्यादा नहीं बता रहा था आपको, क्योंकि रीजनल लेवल पे ऑब्वियसली यूज़ नहीं था bpsc में। लेकिन ये लोग क्योंकि डिस डि, क्या बोलते हैं, डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन देने के चक्कर में ये लोग बहुत ही रेयर मतलब प्लेस देते रहते हैं, ठीक है, ये लोग अपने मैगज़ीन में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लिखते रहते हैं। लेकिन इस बार का जो ट्रेंड चेंज हुआ तो ये चीज़ें यहाँ पे काम कर गया। तो एडुटेरिया में हमने ये चीज़ें देखी, ठीक है, हमने यहाँ पे एडुटेरिया, स्पीडी और ये डॉक्टर गौरव गर्ग का वन थाउजेंड बेस्ट, ये मैगज़ीन की हमने बात बात कर रहा हूँ मैं, इस तीनों मैगज़ीन की बात कर रहा हूँ। तो वहाँ से हमने दे, हमें देखने को मिला स्पीडी और एडुटेरिया यहाँ पे बिहार के जो एग्ज़ाम्स हैं, यानी bpsc का जो एग्ज़ाम्स है इसमें बेस्ट है, और बाकी का आप साइड करके चलो, ठीक है। तो यहाँ से आपको चीज़ें का क्या देखने को मिली कि आप अगर एडुटेरिया और स्पीडी कर लेते हो लास्टली, इस मैं इसलिए ये चीज़ें डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि देखिए पूरे साल आपको बिल्कुल नहीं ये करंट सेक्शन पर ध्यान देना है, क्योंकि जिस तरह से करंट सेक्शन का ट्रेंड थोड़ा चेंजेस आ रहे हैं करंट सेक्शन के ट्रेंड में, और ऊपर से चीज़ें क्या हो जाती है कि अगर करंट सेक्शन पे पूरा आपने ध्यान लगा दिया फिर भी करंट सेक्शन आपसे छूटेगा ही छूटेगा, करंट सेक्शन कहीं ना कहीं आपको जाकर अटकाएगा अटकाएगा, ऐसा ही है। जैसे इस बार ही देख लो, पांचों bihar current affairs हमने डिस्कस किया मंथली में, फिर भी वहाँ वहाँ पे प्रॉब्लम आए, सिर्फ डेट वाइज या फिर एक एग्जैक्ट प्लेस हमने बत, आपको नहीं बताया और वहाँ से सवाल पूछे गए, तो यहाँ पे आके करंट को अटका दिया, जबकि हम हमने सारा डिस्कस किया है, कोई कोई भी छोड़ा नहीं है। एक चीज़ और आप ध्यान रख सकते हो, मैं जो मंथली वीडियो में क्वेश्चंस लाता हूँ वो mostly on an average twenty five questions होते हैं ऑन एन एवरेज, और बाकी के आप यूट्यूब पे जाकर देखो आपको करीबन पचास से साठ क्वेश्चंस मंथली दिए जाते हैं। यहाँ तक कि मंथली के छोड़ो डेली भी लोग कराते हैं, कई लोग बेस्ट हंड्रेड क्वेश्चन भी दे, देते हैं बिहार से रिलेटेड।
तो आप देखो सिर्फ 25 हर महीने मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ ऑन एन एवरेज। कभी ये 20 क्वेश्चन रहता है तो कभी कभी ये 27, फिर कभी 30, ऐसे भी रहता है। तो मैं एग्जैक्टली वो चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर रहा था जो आपके एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ से आप बिल्कुल ट्रेंड सेट कर सकते हो, ट्रेंड समझ सकते हो और आगे 69th BPSC के लिए प्रिपरेशन इस सोर्सेस को प्रीफर कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा, हाँ एक चीज़ और, ये जो यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट वाला था उसमें सभी मैगज़ीन फंसा, क्योंकि सभी मैगज़ीन में लिखा गया था पहले पहले की तरह कि उसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में दर्जा मिल गया है। तो मैगज़ीन वाले लोग इसको स्टूडेंट को फंसा गए उसके उसके अकॉर्डिंग, अगर जिन्होंने मैगज़ीन फॉलो किया। तो एक चीज़ ये भी है अपडेटेड रहने का। और ट्रेंड यहाँ से सेट रखिएगा कि एडुट अगली बार से क्या करना है आपको, पूरे साल क्या करना है, स्टेटिक पे ध्यान देना है, अपना स्टेटिक पार्ट क्लियर कीजिए, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस वगैरह ये सब कुछ पढ़ते रहिए, ठीक है, ये सब बढ़िया करना है। और लास्ट में जब एक महीना बचे एग्ज़ाम का, एक महीना या डेढ़ महीना बचे, तो पढ़ना शुरू करिए एडुटेरिया का ईयरली ये रिलीज़ कर देते हैं एडुटेरिया, और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा रेफरेंस आप लेते रहिए स्पीडी का। ये दो, इन दोनों मैगज़ीन को आपको BPSC के लिए बिल्कुल रख लेना है और इससे ज़्यादा कुछ भी इधर उधर नहीं पढ़ना है करंट सेक्शन के लिए, ठीक है। बाकी पूरा फोकस आप स्टैटिक पे दे के रखिए, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है इसमें कट ऑफ आपको निकालना है, ठीक है। हर क्वेश्चन बना डालना है ऐसा नहीं है, सिर्फ कट ऑफ निकालना है आपको, इसलिए इतना करिएगा तभी आपका आगे होगा। तो ये ट्रेंड सेट हो रहा है।
तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने ऑनेस्टली आपको चीज़ें बता पाया हूँ। तो video को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं बिहार सिविल्स के अगले video में। Thank you for watching. जय हिंद।